हेलो फैन वेलकम बैक वीडियो का थंबनेल देके आप समझी गया होंगे कि इस वीडियो में टूटाओ जो 19 KTM 250 डूक के बार में बताया जाएगा और अगर आप KTM 125 डूक और KTM 200 डूक के बार में जाना चाहते हैं तो उसके उपर अलग सी वीडियो बना हुआ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहां से आप देख सकते हैं इस बाइक में 248.8 CC का सिंगल सिरेंडर 4 स्टॉक लिक्विड कूल इंजन दिया गया है और इसका यह इंजन 30 HP का पावर और 24 अनम का टॉक जनेट करता है इस बाइक में 6 स्पीर तक यह बॉक्स दिया गया है इसके सस्पेंशन की बात करें इसके फ्रंट में WP 43 mm अपसाइड डाउन और रियर में WP Mono Socks सस्पेंशन लगा हुआ है टायर और ब्रेक्स की बात करें इसके फ्रंट और रियर में 17 इंच का टूबलेश टायर मिलता है अलाव विल के साथ जिसके फ्रंट में 300 mm का डिस ब्रेक और रियर में 230 mm का डिस ब्रेक लगा हुआ है और सेफटी को ध्यान में रखते हुए इसमें Dual Channel का ABS भी दिया गया है फीचर्स की बात करें तो इसमें LCD डिस्पले दिया गया है जिसमें Speed, Trip, Low Fuel, Service Reminder जैससे फीचर्स सो होते हैं इस बाइक के Head Lab में Halo Zen और Tail Lab में LED Light लगा हुआ है इस बाइक की Breaking System बहुत ही अच्छा दिया गया है अगर आपकी बाइक 66 के MPS तक है तो 0 के MPS तक आने में केवल 2 सेकेंड का वक्त लेती है इस बाइक के Dimension की बात करें तो इसकी Seat Height 830 mm है Wheel Base 1357 mm है Ground Clearance 185 mm है इस बाइक में Fuel Tank के अफसे 13.4 लिटर की दी गई है और इस बाइक का Dry Weight 146 kg है अगर बात करें इस बाइक के MPS की तो कंपनी का कहना है कि ये बाइक 32 के MPS से लेकर 35 के MPS तक मालेज दे सकता है वहीं इस बाइक की Top Speed 150 से लेकर 160 के MPS तक है हालाक ये Top Speed Fixed नहीं है और यहां इस बाइक का Xeroom Price 1.80 लाक रुपीज से लेकर 1.97 लाक रुपीज तक है